Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. आज हम बात करें viscous resistance के बारे में। जैसे कि हम यहाँ पर जानते हैं कि through the theory of viscosity has a number of applications, जिसमें कि viscous resistance जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ऑन बेयरिंग is important. क्या क्या चीज़ें यहाँ पे ज़रूरी होती है? Following points may be noted for resistance. पहला ये होता है कि जो टॉर्क रिक्वायर्ड है to overcome viscous resistance of foot step bearing के केस में, कौन सी बेयरिंग है? फुट स्टेप बेयरिंग के केस में, तो टी इक्वल टू हो जाएगा pi square mu capital N R की पावर 4 अपॉन 60 T, जहाँ पर म्यू क्या है? विस्कोसिटी ऑफ the oil है, N speed of the shaft है, जबकि R radius of the shaft and T हमारा क्या है? Thickness of the oil film है। आगे बात करते हैं तो जब torque required to overcome viscous resistance of collar bearing की जब बात करेंगे, कॉलर बेयरिंग के केस में क्या हो जाएगा? T equal to pi square mu N upon 60 T R1 की पावर 4 माइनस R2 की पावर 4। R1 और R2 क्या है हमारे एक्सटर्नल और इंटरनल रेडियस हैं कॉलर के। नेक्स्ट, जो कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी जो कि हमें मिलती है may be found out that experimentally by the following. पहला कैपिलरी ट्यूब मेथड, दूसरा ऑरिफिस टाइप विस्कोमीटर, तीसरा रोटेटिंग सिलेंडर मेथड एंड चौथा is falling spear method. पहला है कैपिलरी ट्यूब मेथड, दूसरा है ऑरिफिस टाइप विस्कोमीटर, तीसरा है रोटेटिंग सिलेंडर मेथड, चौथा है फॉलिंग स्पीयर मेथड। Then जो कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है वो होती है, अगर हम बात करें इन पॉइज में, according to the method of orifice type viscometer is mu equal to 0.0022 T minus 1.8 upon T into specific gravity of liquid. Mu equal to 0.0022 T minus 1.8 upon T into specific gravity of liquid.